हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं हूं आपका दोस्त अजय और मेरे चैनल पे आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के समक्ष पर्यावरण विषय के का लेसन प्लान लेकर के आया हूं। तो चलिए शुरू करता हूं। दोस्तों, सर्वप्रथम ऊपर पाठ योजना संख्या लिखेंगे, फिर नीचे विद्यालय का नाम रहेगा, जिस विद्यालय में शिक्षण कार्य के लिए जाएंगे उस विद्यालय का नाम लिख देंगे। फिर नीचे पांच कॉलम बनाएंगे, दिनांक, कक्षा, विषय, चक्र, अवधि। दोस्तों, कक्षा छह है और विषय हमारा है पर्यावरण। प्रकरण का नाम है अपशिष्ट पदार्थ एवं पर्यावरण। इसका सामान्य उद्देश्य क्या है देख लीजिए। बच्चों में पर्यावरण विषय के प्रति रुचि जागृत करना, बच्चों को पर्यावरण के तथ्यों को बताना, पर्यावरण का समस्त जीवधारियों पर पड़ने वाले प्रभाव को बताना, बच्चों में प्रकृति के प्रति प्रेम का भाव उत्पन्न करना। नंबर पाँच, बच्चों को प्राकृतिक घटनाओं से अवगत कराना। सामान्य उद्देश्य के बाद देखिए दोस्तों, विशिष्ट उद्देश्य क्या रहेगा। बच्चे अपशिष्ट पदार्थ क्या है की जानकारी प्राप्त करेंगे। बच्चे अपशिष्ट पदार्थ कितने प्रकार के होते हैं की जानकारी प्राप्त करेंगे। इसके बाद दोस्तों शिक्षण विधि रहेगी। शिक्षण विधि में प्रश्नोत्तर विधि और स्पष्टीकरण विधि। फिर नीचे सहायक सामग्री है दोस्तों, इसमें क्या रहेगा, कूड़ेदान का बना हुआ चित्र तथा अन्य कक्षा उपयोगी वस्तुएं। इसके बाद बच्चे का पूर्व ज्ञान, बच्चे अपने परिवेश में पाई जाने वाली गंदगी को देखे हैं। इसके बाद दोस्तों प्रस्तावना का नंबर आता है, प्रस्तावना प्रश्न। प्रस्तावना प्रश्न में देखिए तीन कॉलम बनाएंगे, क्रम संख्या, छात्राध्यापक क्रिया और छात्र क्रिया। पहला प्रश्न करेंगे बच्चे से, तुम्हें कौन सा फल पसंद है? छात्र क्रिया में छात्र बताएंगे आम, केला, संतरा आदि। दूसरा प्रश्न करेंगे, आम, केला आदि को खाकर उनके छिलके को कहाँ फेंकते हो? छात्र बताएंगे कूड़ेदान में। तीसरा प्रश्न यहीं से बना लेंगे, यदि कूड़ेदान में न डालें तथा इधर उधर फेंक दे तो क्या होगा? छात्र मौन हो जाएंगे, यही समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा दोस्तों। इसके बाद उद्देश्य कथन। उद्देश्य कथन में कहेंगे बच्चों आज हम लोग अपशिष्ट पदार्थ एवं पर्यावरण नामक पाठ का विस्तृत अध्ययन करेंगे। फिर इसके बाद प्रस्तुतिकरण। प्रस्तुतिकरण में आप चार कॉलम बनाएंगे, शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापक क्रिया, छात्र क्रिया और श्यामपट्ट कार्य। शिक्षण बिंदु में दोस्तों अपशिष्ट पदार्थ। अपशिष्ट पदार्थ में फिर प्रश्न करेंगे, अपशिष्ट पदार्थ किसे कहते हैं? छात्र मौन हो जाएंगे, स्पष्टीकरण देंगे। कोयला, लकड़ी जलाने के बाद बची हुई राख, सब्जियों के छिलके, पशुओं का मलमूत्र, पॉलीथीन आदि अपशिष्ट पदार्थ हैं। परमाणु केंद्रों से ठोस व ठोस द्रव व गैस के रूप में अपशिष्ट पदार्थ निकलते हैं। इन अपशिष्ट पदार्थों को प्रायः भूमि, जल स्रोतों आदि वायु में विसर्जित कर दिया जाता है। इससे पर्यावरण दूषित हो रहा है। छात्र ध्यान से सुनेंगे। श्यामपट्ट कार्य में इन अपशिष्ट पदार्थों से जलवायु, मिट्टी में विकार उत्पन्न हो रहे हैं। इसके बाद देखिए शिक्षण बिंदु अगला क्या है। अगला शिक्षण बिंदु है अपशिष्ट पदार्थ के प्रकार। प्रश्न करेंगे अपशिष्ट पदार्थ कितने प्रकार के होते हैं? छात्र मौन हो जाएंगे, स्पष्टीकरण करेंगे। अपशिष्ट पदार्थ मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं, ठोस अपशिष्ट, द्रव अपशिष्ट, गैसीय अपशिष्ट। छात्र ध्यान से सुनेंगे। श्यामपट्ट कार्य में अपशिष्ट पदार्थ तीन प्रकार के होते हैं। इसके बाद है ठोस अपशिष्ट। प्रश्न करेंगे ठोस अपशिष्ट से क्या समझते हो? छात्र मौन हो जाएंगे, स्पष्टीकरण देंगे। सब्जी एवं फलों के छिलके, घर का कूड़ा कचरा, टूटे हुए बर्तन, शीशी, बोतल, कांच, प्लास्टिक, लोहे के टुकड़े, सीमेंट एवं थर्मल पावर से निकली राख, धान की भूसी आदि ठोस अपशिष्ट हैं। छात्र ध्यान से सुनेंगे। इसके बाद द्रव अपशिष्ट। प्रश्न करेंगे बच्चे से, द्रव अपशिष्ट से क्या समझते हो? छात्र मौन हो जाएंगे, स्पष्टीकरण देंगे। नदियों का गंदा पानी, सीवेज की नाली का गंदा पानी, उर्वरक, चमड़ा शोधन, विद्युत उत्पादन केंद्रों, कारखानों तथा उद्योगों से निकलने वाला गंदा एवं विषैला जल आदि द्रव अपशिष्ट पदार्थ हैं। छात्र ध्यान से सुनेंगे, गंदा जल जलीय अपशिष्ट है। इसके बाद गैसीय अपशिष्ट। गैसीय अपशिष्ट में प्रश्न करेंगे, गैसीय अपशिष्ट से क्या समझते हो? स्पष्टीकरण, लकड़ी, कोयले व गैस के जलने से निकलने वाला धुआं, उद्योग धंधों की चिमनियों से निकलने वाला धुआं, जीव जंतुओं के सड़ने से निकलने वाली दुर्गंध आदि गैसीय अपशिष्ट हैं। इसके बाद देखिए अपशिष्ट पदार्थ से खतरे। प्रश्न, अपशिष्ट पदार्थों से क्या खतरे हैं? स्पष्टीकरण, दूषित जल के सेवन से पेचिश, पीलिया आदि बीमारियां होती हैं। छात्र ध्यान से सुनेंगे। मनुष्य सांस लेने में ऑक्सीजन गैस ग्रहण करता तथा कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ता है। इसके बाद बोध प्रश्न। बोध प्रश्न देखिए, नंबर एक, घर का कूड़ा कचरा कहाँ फेंकना चाहिए? नंबर दो, अपशिष्ट पदार्थ किसे कहते हैं? मूल्यांकन प्रश्न, अपशिष्ट पदार्थ कितने प्रकार के होते हैं? नंबर दो, द्रव अपशिष्ट से क्या समझते हो? निरीक्षण कार्य, जब छात्र श्यामपट्ट कार्य कॉपी में उतार रहे होंगे तब छात्राध्यापक कक्षा में घूम घूम कर उनकी कॉपियों का निरीक्षण करेगा। इसके बाद गृह कार्य। गृह कार्य में आप लोग घर से जल प्रदूषण से होने वाली विभिन्न बीमारियों का नाम लिख करके लाएंगे। नीचे हस्ताक्षर पर्यवेक्षक रहेगा, फिर हस्ताक्षर छात्राध्यापक रहेगा। तो दोस्तों यह लेसन प्लान कंप्लीट होता है। दोस्तों इसका पीडीएफ लिंक अगर आप लोग चाहेंगे तो मैं डिस्क्रिप्शन में नीचे दे दूंगा दोस्तों, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों से जुड़ी हुई लाभदायक वीडियो मैं लेकर के आता रहता हूँ।